अस्सलाम वालेकुम। आज की हमारी वीडियो का topic है Francis Bacon का essay of marriage and single life. जैसा कि हम सब जानते हैं कि ये Essay Bacon के बाकी तमाम essays की तरह काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी, क्योंकि ये डील करता है Marriage and Single Life से। Francis Bacon के जैसे पहले भी मैं Essay से डील कर चुकी हूँ, तो आज भी हम थोड़ा सा पहले इनके बारे में जान लेते हैं कि Francis Bacon के Essays की क्वालिटीज़ क्या होती हैं। तो सबसे पहली बात तो ये कि उनके Essays होते हैं कंसाइज और बहुत ज़्यादा मीनिंगफुल, यानी कि शॉर्ट इन लेंथ, लेकिन उसमें छोटी सी लेंथ के अंदर बहुत ज़्यादा मीनिंग को कन्वे कर दिया जाता है bacon की तरफ से। और ये भी कि उनका एक एक सेंटेंस इतना मीनिंग रखना रखता है अपने अंदर, जबकि लेंथ उसकी इतनी ज़्यादा नहीं होती, यूज़ ऑफ वर्ड्स बहुत कम लेकिन बहुत ही ज़्यादा अच्छे वर्ड्स का इंतखाब करते हैं bacon. इसके अलावा उनके Essays मोटिवेशनल होते हैं, यानी कि रीडर्स को कोई ना कोई नसीहत की जाती है उनके Essays के थ्रू, और रीडर जो है उनके Essays को पढ़ने के बाद अपनी सिचुएशन को एनालाइज कर सकता है और सोच समझ सकता है कि उसको अपने लिए किस तरह की चीज़ का इंतखाब करना चाहिए और क्या फ़ैसला करना चाहिए। इस Essay की अगर पर्टिकुलरली बात की जाए तो यहाँ पे रीडर्स को एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस बताए गए हैं Marriage के और साथ ही साथ सिंगल रहने के, कि अगर रीडर सिंगल रहना चाहे या Marriage की तरफ जाना चाहे तो इनमें उसको क्या क्या एडवांटेजेस मिलेंगे और क्या डिसएडवांटेजेस मिलेंगे, सारा कुछ डील किया है bacon ने इसके अंदर। और एक तरह का कंपैरिजन है दोनों सिचुएशंस के दरमियान जो bacon ने यहाँ पे अपने इस Essay के अंदर प्रेजेंट किया है। तो चलें इसको प्रॉपरली स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि Essay का स्टार्ट किस तरह से लिया bacon ने। फर्स्ट लाइन जिससे Essay स्टार्ट करते हैं वो कहते हैं कि he that has wife and children has given hostages to fortune for they are impediments to great enterprises either of virtue or mischief. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि अगर एक शख्स जिसके वाइफ हों और बच्चे हों तो उसकी जो लाइफ है वो एक तरह से रुक सी गई है। क्यों? क्योंकि उसके जो ये होते हैं वाइफ और बच्चे, यानी कि काइंड ऑफ फैमिली, वो रुकावट होती है किसी भी बड़े काम में, किसी भी बड़े काम में रुकावट होती है, फिर चाहे वो बड़ा काम अच्छाई की तरफ हो या बुराई की तरफ। तो यहाँ पे bacon अपने Essay के स्टार्ट में ये शो कराना चाह रहे हैं कि शायद वो Marriage के अगेंस्ट है बिल्कुल, जबकि ऐसा नहीं है, आगे जाके वो उसके हक़ में भी कुछ ना कुछ बातें करेंगे। लेकिन यहाँ स्टार्टिंग में वो कहते हैं कि जो मैरिड पर्सन होता है, स्पेशली जिसके बच्चे भी हों और उसकी वाइफ भी उसके साथ हो, तो वो शख्स अपनी लाइफ में ऐसे कोई डिसीजंस नहीं ले सकता कि जो बहुत बड़े हों, बहुत मीनिंगफुल काम दूसरों के लिए करना, बहुत यूज़फुल तरीके से अपनी लाइफ को डील करना, वो इसलिए नहीं कर सकता क्योंकि ये जो वाइफ और बच्चे हैं ये एक तरह की रुकावट है उसकी राह में। ये कहना चाह रहे हैं bacon अपने Essay के स्टार्ट में।
और यहाँ से हमें ये पता लगता है कि स्टार्टिंग में जो है वो मैरिज के शायद साइड इफ़ेक्ट्स की बात की जा रही है, लेकिन आगे चल के हमें क्लियर पता लगेगा। आगे वो बात करते हैं, फर्स्ट जो इसके बाद बात की जाती है वो है वाई मेन अवॉइड मैरिज, कि शादी से भागते क्यों हैं कुछ मर्द। तो उसका रीज़न्स यहाँ पे दिए हैं। फर्स्ट रीज़न देते हैं कि कुछ लोग इसलिए भागते हैं शादी से कि वो समझते हैं कि वाइफ और उसके बाद जो बच्चे हैं वो आइटम्स ऑफ एक्सपेंडिचर हैं, यानी कि उनका ख़र्चा बहुत ज़्यादा होता है उनके ऊपर। तो ये तो एक ऑब्वियस सी बात है कि जितने ज़्यादा अफराद होंगे उतना ही ज़्यादा ख़र्च भी होगा, क्योंकि हर बंदे की अपनी नेसेसिटीज़ होती हैं, अपनी रिक्वायरमेंट्स होती हैं लाइफ के लिए, और कंफर्ट्स भी हर एक को चाहिए होते हैं। तो ये चीज़ें जब हम किसी को प्रोवाइड करने चलेंगे तो ऑब्वियसली ख़र्चा तो बढ़ेगा। तो फर्स्ट रीज़न ये। उसके बाद ये कि कुछ मर्द ये चाहते हैं कि हम अमीर से अमीर लाइफ गुजारें, अपना लिविंग स्टैंडर्ड हाई करें, अच्छा लिविंग स्टैंडर्ड हो हमारा, और जितना भी हम पैसा कमाएं वो सारा का सारा हम ख़ुद पे ख़र्च करें, ठीक है, ना कि किसी और पे। तो अगर किसी का माइंडसेट ऐसा है तो ऑब्वियसली वो Marriage की तरफ कभी जा नहीं सकता, क्योंकि वो अपने पैसे उन पे, अपनी फैमिली पे, जो कि आने वाली फैमिली होगी, उन पे ख़र्च नहीं करना चाहता। और एक और रीज़न जो bacon ने आखिर में दिया और जो कि सबसे कॉमन है वो ये कि फ़्रीडम, हर एक को अपनी लाइफ में फ़्रीडम, लिबर्टी चाहिए होती है। और ये समझा जाता है कि अगर हमारे पास कोई और होगा हमारा लाइफ पार्टनर तो ऑब्वियसली हमें उसकी लाइक्स डिसलाइक्स का ख़याल रखना पड़ेगा, उसको भी टाइम देना पड़ेगा। तो इसमें हमारा अपना जो है फ्रीडम, अपनी लिबर्टी कहीं ना कहीं हमें कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा उसके ऊपर। तो ये चीज़ ना हो, इसीलिए काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो शादी की तरफ ही नहीं जाते कि अगर हम उस तरफ जाएंगे तो हमारे ये हमें कॉस्ट करेगा हमारा अपना फ्रीडम, सो इस तरफ जाएं ही ना तो बेहतर है। सो इसलिए भी काफ़ी लोग जो हैं वो शादी से भागते हैं। आगे चलें, आगे वो बताते हैं बेनिफिट्स ऑफ स्टेइंग सिंगल, कि अगर हम सिंगल रहते हैं तो क्या बेनिफिट्स हैं, क्या फ़वाइद हैं इस चीज़ के। तो सबसे पहला तो ये कि जो अनमैरिड लोग होते हैं वो कोई भी जॉब इजीली कर सकते हैं, क्योंकि उनके पास कोई दूसरा नहीं होता कि जिसका उन्होंने ख्याल रखना हो, जिसको टाइम देना हो, जिसके साथ अपने टाइम को मैच करना हो। सो सिंगल लोगों के लिए बहुत ईजी होता है किसी भी तरह के जॉब में इंगेज करना ख़ुद को। इवन सिंगल लोग जो होते हैं, अगर ऑक्यूपेशन की बात की जाए तो एक टाइम में दो दो तीन तीन जॉब्स भी कर रहे होते हैं। एक उनकी जो है पार्ट टाइम जॉब हो गई, एक उनकी फुल टाइम जॉब हो गई, कोई और काम कर सकते हैं, ऑनलाइन जॉब कर सकते हैं। मतलब क्योंकि उनको पता होता है कि उनका दिन रात उन्हीं की मर्ज़ी से वो काम कर सकते हैं, तो वो दिन में अलग काम, नाइट शिफ्ट, इवनिंग, कुछ भी, किसी भी वक्त कुछ भी कर सकते हैं, अपनी मर्ज़ी से अपने स्पेयर टाइम को भी यूटिलाइज़ कर सकते हैं, अपनी हॉबीज़ को भी अच्छे से परसू कर सकते हैं। लेकिन जो मैरिड लोग हैं उनको देखना पड़ता है कि उनको अपने चिल्ड्रन को टाइम देना है, उनको अपनी वाइफ को टाइम देना है। सो इस तरह से उनका टाइम बहुत बटा होता है पहले ही। सो वो इतने ज़्यादा अपने पर्सनल जॉब्स की तरफ ध्यान नहीं दे पाते। इसके आगे चलें तो bacon ये भी कहते हैं कि इस तरह के लोग, यानी कि जो सिंगल लोग हैं, वो बेटर फ्रेंड्स होते हैं और बेटर मास्टर्स होते हैं। इसका क्या मतलब है कि ऑब्वियसली एक अच्छा दोस्त वो है जो अपने दोस्त को टाइम दे, उसके दुख सुख में भी उसके साथ हो, उसकी बात सुने, अपनी बात सुनाए।
साथ में फ़न एक्टिविटीज़ में भी पार्ट लें। तो एक अच्छा फ्रेंड वही है जो अपने फ्रेंड को अच्छे से टाइम भी दे पाए, उससे बातचीत भी कर पाए। तो ये सिंगल लोग बहुत अच्छे से कर सकते हैं। और साथ ही साथ मास्टर्स, क्योंकि एक मास्टर जो उसके अंडर लोग हैं उसको उन पर नज़र रखनी होती है, उनको गाइड करना होता है, उनको जो है सुपरवाइज़ करना होता है। तो ये सारी चीज़ें तभी पॉसिबल हैं जब उसके पास टाइम हो, सफिशेंट टाइम कि वो ये सब कुछ मैनेज कर सके। सो ये चीज़ एक सिंगल पर्सन बहुत अच्छे से मैनेज कर सकता है, तो इसीलिए ये भी एक बेनिफिट है ऑफ स्टेइंग सिंगल। आगे देखें तो वो bacon ये कहते हैं कि इस तरह से जो सिंगल लोग हैं वो अच्छे फ्रेंड्स बन जाएंगे, अच्छे मास्टर्स बन जाएंगे, बट बट वो अच्छे सब्जेक्ट्स नहीं बन सकते। इसका क्या रीज़न है? सब्जेक्ट्स यानी कि जैसे हम एक कंट्री में रहते हैं, हम अपनी गवर्नमेंट के अंडर हैं, हम अपने लॉ के अंडर हैं, हम जिस जिस अथॉरिटी के अंडर हैं हम उसको अच्छे से फॉलो करें, उनके रूल्स को फॉलो करें। लेकिन जो सिंगल लोग हैं वो इतने अच्छे से चीज़ों को फॉलो नहीं करते। इसका क्या रीज़न है? इसका ये रीज़न है कि आ, उनको ये ख़तरा नहीं होता कि हमने जो है वो आ, हम इस लॉ से बच नहीं पाएंगे, क्योंकि सिंगल लोग जो हैं वो अपना पैकअप करके, अगर फॉर एग्जांपल उन्होंने कोई रूल्स ब्रेक किए हैं, बहुत मेजर लॉज ब्रेक किए हैं, तो वो अपना पैकअप करके कहीं भाग सकते हैं, शहर छोड़ के भाग सकते हैं, इवन मुल्क छोड़ के भाग सकते हैं। वो क्यों? क्योंकि उनको पूरी फैमिली को साथ में लेके नहीं जाना। एक अकेले बंदे का भागना बहुत ईजी है, पूरी फैमिली को साथ में लेके एस्केप करना इज़ डिफ़िकल्ट। सो फैमिली वाले जो लोग होते हैं, जो मैरिड लोग होते हैं, वो इतना गलत काम करने का या कोई लॉ ब्रेक करने का नहीं इतना सोच सकते, क्योंकि उनको ख़तरा होता है कि हम अगर भागे तो पीछे फैमिली जो है वो ख़तरे में पड़ सकती है, तो वो इस तरफ जाते नहीं हैं, तो इसीलिए वो गुड सब्जेक्ट साबित हो सकते हैं। आगे अगर हम चलें तो bacon ने यहाँ पे डील किया है मैरिज एंड प्रोफेशंस, कि मैं डिफरेंट प्रोफेशंस अगर बंदा चूज़ करना चाहे, ऑप्ट करना चाहे, तो उसके लिए उस उसकी मैरिड होना या ना होना कोई इफ़ेक्ट उस पर करता है कि नहीं। सबसे पहले प्रोफेशंस में डील करते हैं bacon चर्च मैन से, यानी कि जो चर्च में लोग होते हैं उनसे। तो bacon के अकॉर्डिंग बात यह है कि चर्च मैन के लिए प्रेफरेबल है कि वो सिंगल हो। क्यों? क्योंकि चर्च मैन का काम होता है कि वो दूसरों को डोनेशंस और चैरिटी और गुड डीड्स पे उभारें। तो सबसे पहले उनको क्या करना पड़ेगा, अपने कैरेक्टर को इतना स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा कि वो सारे गुड डीड्स वो खुद भी करते हों, और इन गुड डीड्स में सबसे टॉप ऑफ द लिस्ट आता है चैरिटी एंड डोनेशंस। तो अगर हम दूसरे को कहना चाहते हैं कि वो चैरिटी और डोनेशंस में पार्ट ले, तो सबसे पहले हमें खुद लेना पड़ेगा ताकि दूसरा भी हमारी बात माने। तो चर्च मैन जो होते हैं उनको सबसे ज़्यादा चैरिटेबल खुद होना पड़ता है। तो अगर उनके पास पूरी पूरी फैमिलीज़ होंगी टू सपोर्ट, तो वो खुद इतने चैरिटेबल कैसे होंगे और ख़ुद डोनेशंस कैसे करेंगे। सो, यहाँ पे bacon कहते हैं कि प्रेफरेबल है कि जो चर्चमैन हैं वो सिंगल हों, ताकि वो अपना ज़्यादा से ज़्यादा जो अमाउंट है वो चैरिटी के लिए स्पेयर करें।
और इसी तरह से दूसरों को भी वो तरगीब दें कि वो भी डोनेशंस में पार्ट लिया करें। इसके बाद वो बात करते हैं जज की। वो कहते हैं कि जज के लिए इतना मैटर नहीं करता कि वो मैरिड है या नहीं, मतलब जज मैरिड हो या ना हो, दोनों सूरतों में काम चल जाता है, लेकिन बेहतर ये होता है कि वो मैरिड हो। क्यों? क्योंकि मैरिड पीपल जो होते हैं उनका समझा जाता है like they are supposed to be kind hearted and they are thought to be kind hearted, like समझा जाता है कि वो काइंड हार्टेड होंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि ऑब्वियसली उनको अपनी वाइफ के साथ रहना होता है, बच्चों के साथ रहना होता है, तो कहीं ना कहीं उनको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है कभी ना कभी। बाकी जो सिंगल होते हैं वो बहुत ज़्यादा स्टबर्न हो सकते हैं क्योंकि उनकी सिर्फ अपनी मर्ज़ी चलती है अपनी लाइफ में, तो वो ढीठ हो सकते हैं, ज़िद्दी हो सकते हैं, स्टबर्न हो सकते हैं। सो मैरिड जो मेन हैं वो इसके ऑपोजिट होते हैं यूजुअली। सो यहाँ पे यही बात है कि जो जज है वो मैरिड हो तो ज़्यादा बेहतर है ताकि वो काइंड हार्टेड हो, वो काइंड हार्टेडनेस अपने फ़ैसलों में भी शो करेगा और ना ही ना कि बल्कि ज़िद्दीपन और सख्त मिजाज उसका हो, तो ये ज़्यादा बेहतर है एक जज के लिए। आगे बात करते हैं सोल्जर्स की। वो कह रहे हैं कि सोल्जर्स के लिए भी मैरिज इज़ प्रेफरेबल। क्यों? क्योंकि एक सोल्जर जब उसको पता है कि पीछे उसके कोई नहीं है, पीछे उसकी कोई फैमिली नहीं है, पीछे उसके लिए कोई इंतज़ार नहीं कर रहा, तो क्या होगा कि वो अपनी लाइफ की इतनी परवाह नहीं करेगा, वो इतने अच्छे से नहीं लड़ेगा। जबकि अगर उसको पता है कि उसके पीछे लोग उसका इंतज़ार करें, उसकी वाइफ, उसके बच्चे, कि अगर उसको कुछ हो गया तो पीछे उनको कौन सपोर्ट करने वाला है, तो वहाँ पे क्या होता है, उसके अंदर एक जज्बा पैदा होता है कि मैंने अच्छे से यहाँ पे लड़ना है, अच्छे से अपना काम करना है और वापस लौट के भी जाना है। सो इस पे एग्जाम्पल देते हैं bacon टर्किश सोल्जर्स की कि जिनको उनकी फैमिलीज़ ही याद कराई जाती थी जब उनके जज्बात उभारे जाते थे किसी भी जंग से पहले। उनको यही बताया जाता था कि आप अपनी फैमिलीज़ के लिए अच्छे से लड़ें क्योंकि आपने वापस उनके पास जाना है, उनको वैसे ही उनके साथ लाइफ स्पेंड करनी है। सो आप यहाँ पे अपना काम जो है वो अच्छे से और अच्छे जज्बात के साथ बिल्कुल पुरखुलूस होकर आपने ये सब कुछ करना है। आगे चलते हैं, आगे bacon बात करते हैं अबाउट वाइफ्स। अभी तक हम बात कर रहे थे मेन की, ठीक है, यहाँ पे विमेन की बात आएगी, यहाँ पे वाइफ्स की बात आ रही है। bacon क्या कहते हैं सबसे पहले, chaste women are mostly proud of their chastity. Chastity यानी जिसको उर्दू में हम कहते हैं पाक दामनी। एक कैरेक्टर की स्ट्रेंथ, स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर की मालिक जो विमेन वुमेन होती है वो क्या होती है, वो प्राउड होती है ऑफ हर चेस्टिटी, कि वो इस बात पे बहुत फ़ख्र महसूस करती है कि मेरा कैरेक्टर बहुत स्ट्रॉन्ग है। लेकिन bacon कहते हैं कि ऐसी औरत एक मर्द के लिए बहुत अच्छी है। ऑब्वियसली हर कोई पसंद करेगा कि उसकी जो वाइफ है बहुत अच्छे गुड कैरेक्टर की मालिक हो, लेकिन bacon यहाँ पे कहते हैं कि अगर हस्बैंड जो है वो वाइफ को प्रोवोक करे, मतलब उसके जज्बात के साथ अच्छे से डील ना करे, तो क्या होगा कि वाइफ अपने कैरेक्टर की भी इतनी परवाह नहीं करेगी। मतलब वाइफ ऑब्वियसली अपने हस्बैंड के लिए अगर आ, अपने आप को बहुत अच्छे से बना के रखती है तो हस्बैंड को भी चाहिए कि आगे से बुरा रवैया ना इख्तियार करे। और स्पेशली bacon ने यहाँ जेलसी का वर्ड यूज़ किया है कि वो फिर उस अपनी वाइफ से जेलस भी ना हो, कि उससे होगा कि वाइफ भी हस्बैंड के साथ अच्छा रवैया नहीं रखेगी और ना उसकी रिस्पेक्ट करेगी और ना ही अपने कैरेक्टर की कोई ख़ास परवाह करेगी, ना अपनी चैस्टिटी की परवाह करेगी।
आगे bacon कहते हैं कि wives are mistresses in youth, companions for middle age and nurses in old age. यानी कि वाइफ्स जो हैं अगर यंग एज में हमारे साथ हों तो हमारी मिस्ट्रेस रहे होंगी, मिडिल एज में हमारे साथ हों तो हमारी फेलोज़ होंगी, कंपेनियंस होंगी, अच्छी कंपेनियंस, और अगर हमारे साथ ओल्ड एज में हों तो हमारी नर्सेज यानी हमारी केयर टेकर होंगी, हमारा ख्याल बहुत अच्छे से रखेंगी। सो, इस पे bacon का कहने का मतलब ये है, इस बात के अंदर क्या मतलब हम निकाल सकते हैं वो ये कि bacon चाहते हैं कि एक बंदा जो है वो अपनी वाइफ, अपनी पार्टनर के साथ अपनी लाइफ के सारे स्टेजेस को अच्छे से इंजॉय करे। तो इसका क्या मतलब है कि ऑब्वियसली यंग एज में शादी होगी, यंग एज में Marriage की तरफ जाएंगे तो ही वाइफ के साथ सारे हमें स्टेजेस जो है वो जीने का और गुजारने का, अच्छे से गुजारने का मौका मिलेगा। तो bacon यहाँ पे यही कहना चाहते हैं, लेकिन bacon जो है वो डायरेक्टली किसी को फोर्स या डायरेक्टली इवन सजेस्ट भी नहीं करते, बल्कि अपनी बात को हिडन वर्ड्स के अंदर बताते हैं कि वो ये चाह रहे हैं। सारी स्टेजेस का उन्होंने जहाँ जिक्र किया तो ऑब्वियसली वो यही चाह रहे हैं कि एक बंदा तमाम स्टेजेस अपनी वाइफ के साथ अपनी लाइफ के स्पेंड करे। आगे अगर चलें तो आगे हमारे पास है bad husbands and good wives. तो इस चीज़ इसके अंदर क्या बात बताई bacon ने? सबसे पहले उन्होंने कहा है कि wives mostly love bad husbands, यानी कि जो वाइफ्स हैं वो अगर उनके हस्बैंड्स अच्छे ना हों, बुरे हों, तो वो ज़्यादा उनसे लाइक अच्छे से पेश आएंगी। तो इसकी क्या वजह है? ये तो बहुत ही स्ट्रेंज बात हमें लग रही है पहले पहले सुनने में। सो आगे जाके देखते हैं कि इसमें क्या बात है। इसमें इसके ना रीजंस उन्होंने दिए हैं कि क्यों ऐसा होता है। थ्री रीजंस दिए हैं। फर्स्ट रीज़न ये है कि because their love and kindness is rare, कि जो बैड हस्बैंड्स होते हैं ऑब्वियसली वो अच्छा जेस्चर शो नहीं करते, अच्छे लविंग नेचर उनकी नहीं होती, केयरिंग नेचर नहीं होती। तो जब कभी एक वाइफ देखती है कि उसका हस्बैंड वैसे नॉर्मली बुरा है बट आज वो अच्छे मूड में है, उसकी केयरिंग नेचर है, वो अच्छा बिहेव कर रहा है, सो वाइफ वहाँ पे खुश होगी ऑब्वियसली, और वो इस चीज़ को, उसके लविंग जेस्चर को बहुत रेयर और प्रेशियस चीज़ समझेगी, और जब जब वो ऐसा होगा तब तब वो उसके साथ मज़ीद अच्छी होती चली जाएगी और वो ख़ुद अच्छी रहेगी ताकि शायद वो अपने हस्बैंड को अच्छा बना सके, वो अच्छा उसके साथ एक दिन टोटली अच्छा हो जाए, तो वो इस चीज़ में, इस कोशिश में अच्छी रहेगी। ये था फर्स्ट रीज़न। सेकंड रीज़न ये है कि वो अपना पेशेंस लेवल जज करना चाहती हैं, अपना पेशेंस लेवल ख़ुद देखना चाहती हैं कि उनमें कितनी पेशेंस है। अक्सर वाइफ्स जो हैं वो अपने बुरे हस्बैंड्स के साथ अच्छी इसलिए रहती हैं कि वो देख लें कि उनके अंदर कितना पेशेंस है और फिर उसी पेशेंस लेवल पे वो लोगों के सामने प्राउड फील करें, वो लोगों को बताएं कि भाई मेरा हस्बैंड तो इतना बुरा है और मैं उसके साथ इतनी अच्छी हूँ। तो ये चीज़ का शो करने के लिए, शो ऑफ करने के लिए और इसमें प्राउड फील करने के लिए वो इसलिए भी ऐसी रहती हैं। और थर्ड रीज़न ये है कि अगर किसी आ, लड़की ने, अगर किसी ने अपना हस्बैंड ख़ुद चूज़ किया है, और स्पेशली कभी कभी ऐसा होता है कि हम अपनी फैमिली या अपने फ्रेंड्स के अगेंस्ट जाके किसी शख्स का इंतखाब करते हैं एज़ our life partner, तो जब ऐसा कुछ होता है फिर आगे जाके चाहे वो लाइफ पार्टनर बुरा भी हमारे लिए साबित हो, वो आगे जाके वो ना निकले जो हमने सोचा, तो क्या करते हैं हम हम किसी के सामने ये बात शो नहीं होने देते, बल्कि उसके साथ मज़ीद अच्छे रहते हैं लोगों के सामने भी और वैसे भी। क्यों? क्योंकि हमने अपनी चॉइस को जस्टिफाई करना होता है, हमने बताना होता है कि हमने जो अपने लिए चीज़ चूज़ की थी, हमने जो अपने शख्स का इंतखाब किया था वो बुरा नहीं था, गलत नहीं था, हमारी चॉइस फेल नहीं हो सकती। तो इस चीज़ का भरम रखने के लिए, लोगों के सामने इस चीज़ को जस्टिफाई करने के लिए भी जो है वाइफ्स जो है वो अपने हस्बैंड के साथ बहुत अच्छी रहती हैं और कभी भी बुरे तरीके से पेश नहीं आती। यहाँ तक हमारा एसे के अंदर जो भी bacon ने बात की थी वो कंप्लीट हो गई है। यहाँ पे मैंने कुछ टेक्सचुअल लाइंस ऐड की हैं, टेक्स्ट के अंदर ऐसी ऐसी लाइंस जो कि आप लोग याद रख सकते हैं, उनको याद कर सकते हैं और फिर वर्ड टू वर्ड आप लोग अपने असाइनमेंट्स के अंदर अपने आ, कोई भी आपने इससे रिलेटेड मैटर लिखना है, नोट्स बनाने हैं, तो उसके अंदर आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं एज़ टेक्सचुअल रेफरेंसेस। सो यहाँ पे सबसे पहला है he that has wife and children has given hostages to fortune. ये वही है एसे की फर्स्ट लाइन, इसको आप लोग यूज़ कर सकते हैं, इसको पहले डिस्कस कर चुकी हुई हूँ मैं। The most ordinary cause of single life is liberty, ये भी हमने डिस्कस किया था जहाँ पे मैंने बताया था कि सिंगल रहने का सबसे बड़ा रीज़न और सबसे कॉमन रीज़न जो है वो अपना आज़ादी, अपनी आज़ादी होता है। आगे है unmarried men are best friends, best masters, best servants, but all but not always best subjects. ये चीज़ भी मैंने पीछे काफ़ी डिटेल से बताई थी आप लोगों को। आगे है certainly wife and children are a kind of discipline for humanity. तो ये जो है ये bacon ने एसे के बीच में ही एक जगह ये बात कही थी जहाँ पे वो ये कहना चाह रहे थे कि जो सिंगल लोग होते हैं उनकी लाइफ इतनी डिसिप्लिन्ड, इतनी ऑर्गेनाइज्ड, इतनी वेल मैनेज नहीं होती एज़ कंपेयर टू मैरिड, क्योंकि मैरिड लोगों के पास अपनी फैमिली होती है, अपनी वाइफ, अपने चिल्ड्रन, उनको टाइम देना होता है, उसके अलावा अपनी जॉब और डिफरेंट एक्टिविटीज़ को टाइम देना होता है। सो वो अपनी लाइफ को उसी तरीके से डिसिप्लिन करके और मैनेज करके रखते हैं। आगे भी कंटिन्यूएशन है इन्हीं लाइंस की। Wives are young men's mistresses, companions of middle age and old men's nurses. ये सारी बात पहले मैं बयान कर चुकी हूँ, सो यहाँ पे दोबारा नहीं कर रही। It is often seen that bad husbands have very good wives. ये भी हमने लास्ट में जो चीज़ डिस्कस की वही है। A young man not yet, an elder man not at all. ये क्या चीज़ है? ये भी bacon ने towards the end of the essay ये बात कही और इसका यही कहने का मकसद है कि जो यंग बंदा होता है जब उससे शादी के मुतालिक पूछा जाता है तो वो ये कहता है कि नहीं अभी नहीं, और जब एल्डर बंदे से पूछा जाता है जिसकी एज बड़ी होती है तो वो कहता है कि अब तो बिल्कुल भी नहीं, अब तो मैं वैसे ही बहुत बड़ा हो गया हूँ और अब तो मैं अपनी आधी से ज़्यादा लाइफ वैसे ही गुजार दी है तो बाकी भी ऐसे ही गुजार लेंगे। सो ये वो चीज़ है कि जिसमें एज का पता चलता है कि बंदे को इन एजेस में से कहीं पे भी बीच में इस तरफ मैरिज की तरफ स्टेप अप कर लेना चाहिए, अदरवाइज़ बंदे के पास हर वक्त कोई ना कोई बहाना तो होता ही है शादी से भागने के लिए। और लास्ट की तरफ चलें तो वो एक है लिटरेरी रेफरेंस।
Bacon ने यूलिसिस के अंदर से एक लाइन जो है वो कोट की है अपने एस्से के अंदर, He preferred his old wife to immortality. तो इसमें क्या पता चलता है कि जो वाइफ है, स्पेशली जो ओल्ड वाइफ है हमारे साथ बहुत पुराना उसका साथ है, बहुत अच्छी कंपेनियन है, बहुत पहले से है, तो वो इतनी प्रेशियस है कि अगर दूसरी तरफ हमें इमॉर्टैलिटी यानी कि हमेशा हमेशा की ज़िंदगी भी दे दी जाए तो हम किसको प्रेफर करेंगे, अपनी वाइफ को, क्योंकि वो एक लॉयल और ट्रू कंपेनियन है हमारे लिए, ना कि इमॉर्टैलिटी को चूज़ करेंगे। सो यहाँ पे इंपॉर्टेंस पता चलती है अपने ट्रू और लॉयल कंपेनियन की। सो यहाँ पे ये लाइंस भी एंड होती हैं जो कि मैंने आप लोगों के लिए अलग से लिखी थी। सो, हम पहुंच चुके हैं अपनी वीडियो की एंड की तरफ एंड आई होप कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी और ये टॉपिक भी समझ में आ गया होगा। सो, अगर ऐसा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा and please subscribe to my channel so that you may get the new content. Thanks for watching the video. Until the next video, अल्लाह हाफिज़।